hello friends as you all know कि हम एक English spoken plus comparative exams के लिए English की class start करने वाले हैं so आप देख रहे हैं channel you сам गोली and इसी channel पर हम start कर रहे है English spoken के class जिसमें adolescence coronavirus exams के भी हम बहुत सारे questions and problems solve करेंगे तो Hello friends मैं हूँ रितु कुछ और आप देख रहे हैं चेनल यूर एक्जाम गोले दोस्तों हमारी क्या प्लानिंग और स्ट्रेटेजी रहेगी जो हम आगे इसमें डिस्कस करने वाले हैं तो देखते हैं हमारी स्ट्रेजी और प्लानिंग क्या है so हम वन लेक्चर अदेट करेंगे and वन टोपिक अदेख करेंगे एंड उस हर टोपिक से रिलेटेड हर उसमें उसको अच्छे से गेन कर पाएं और जिनके पास अल्री एक बैसिक नॉलेज है उनका रिवाइज हो जाए और वो आगे के लिए रेडी हो नेक्स्ट हम इसमें देखेंगे कि इसमें हर एक एक एक्जाम से रिलेटेट प्रॉब्लम्स रहेगी क्योंकि हमारा मेन फोकस कॉम्पेटिशन एक्जाम से है इसमें कंटेंट ऐसा दिया जाएगा जो कि हर एक कंडिडिट के लिए सुटेबल रहेगा चाहे वो किसी बिजनस म में हो स्पोकन इंगलिश के लिए कोर्स कर रहा हो या फिर किसी कॉम्पेटिशन एक्जाम के लिए वो प्रिपेर कर रहा हो and we are going to complete this entire matter within a month हम सिर्फ एक महिने में ये पूरा matter complete करने वाले हैं बस इसमें very important thing we need is that your support and help so please इस चैनल को subscribe कर ले ताकि आने वाली हर एक वीडियो आपको time to time मिले and आपको हर एक वीडियो तक access हो ताकि आप course को पूरा कर पाए now we are going to discuss what are the major topics we are going to study in this हम इसमें क्या-क्या major topics पढ़ने वाले हैं वो हम discuss करते हैं so इसमें major topics हम पढ़ेंगे first of all the parts of speech with special reference to the competitive exam point of view it means part of speech और उस से related क्या-क्या questions exam में आ सकते हैं वो हम देखेंगे next the very important part or topic of the English grammar that is tense and their proper use it's very important tense का proper use होना बहुत जरूरी है so tense and their proper use and specific rules what are the specific rules that we use in tenses tense में हम किन-किन rules का specifically use करते हैं वो भी हम इसमें देखेंगे next data इसमें narration and the different forms हम इसमें narrations की भी बात करने वाले हैं यह सभी topics हम details में पढ़ने वाले हैं active and passive voice जो की एक तरह से tense का ही part है but यह active and passive voice खुद में एक बहुत बड़ा topic है next हम देखेंगे reported speech then subject work agreement चुकि हमारे लिए competition exam के point of view से बहुत ही ज़्यादा important है and next error correction यह है अपना इस week का format इस week में हम यह topics complete करने वाले हैं so guys get ready and we are going to launch our videos very soon so आप जल्दी से इस channel को subscribe कर लिजिए और हाँ अगर वीडियो आपको पसंदा है तो like कीजिए आपको वीडियो कैसे लगते हैं वो आप comment box में जरू डालिए thank you